यहां पर जतनी भी लड़की आई हैं बहुत सा लिड़कों के साथ खुझ-खुझ हुआ है उसकी मैंने अवाद उठाई है इस बार और वही कोचीज जो कैम्प में लड़किया होती है उनके साथ में बातचीत करवाते हैं लड़कियों की सोशन करवाने के लिए ही और अध्यक्स जी ने खुद पताने कितनी लड़कियों का सोशन के आहाज तक हमने अपनी आवाज हक्की आवाज उठाई है और तुखने वाले नियसल तक हम नहीं चीज़ाते हैं ऐसे संगीन आरोप लगे हैं कि इन संगीन आरोप आरोपों को देखते हुए रेलेवेंट धाराओं के मुकद में दर्ज किये जाएं कुछ की संख्या अधिकारियों पे और कानूनी कारवाई इसमें की जाए ओलम्पिक पदक विजेता हो या राष्ट मंडल खेलों में पदक जीत कर तरंगा लहराने वाली कुछती खिलाडी कडाकी की सर्दी में दिली के जंतर मंतर पर करीब 30 पहलवान धरने पर बैठे हुए हैं इन पहलवानों ने कुछती महासंग के अध्यक्ष ब्रज भूशन शरंड सिंग पर यौन उत्पीडन समेत कई संगीन आरोप लगाए हैं अखबार, टीवी या डिजिटल मीडिया के जरिए एक खबर आप तक भी पहुँची होगी अब इस वीडियो में आप जानेगी कि आखिर ये ब्रज भूशन शरंड सिंग हैं कौन पहलवान से चात्र नेता बनने तक, दबंग से सांसद बनने तक और भारती जनता पार्टी से लेकर समाजवादी पार्टी और फिर बीजेपी के सांसद बनने तक बाबरी मजजद केस में नाम कैसे आया और कैसे एक सांसद कुष्टी महासंग का ध्यक्ष बन गया मंच पर पहलवान को थपड मारने का विवाद हूँ या पहलवानों के लिए कुष्टी में कॉंट्राक्ट सिस्टम लाना हूँ पूरी कहानी आपको सुनाएंगे शुरू करते हैं साल 1957 में ब्रज भूजन शरंड सिंग का सपर उत्तर प्रुदेश के गोंडा से शुरू हुआ बच्पन से ही पहलवानी पसंद थी और पूरी जवानी अखाडों में गुजडी पढ़ने लिखने में भी ठीक थे तो आज के आयोध्या और तब के फैजाबाद जिले के अवद विश्विध्याले पहुच कए कानू ने मास्टर्स की डिग्री भी हासल की लेकिन तब तक मन राजनीती में लग चुका था चात्रसंग में अध्यक्ष का चुनाव लड़े और जीते भी यहीं से ब्रज भू शरण सिंग का राजनीतिक सफर शुरू हुआ साल 1988 में बीजेपी से जुड़े और निसक्यानवी में पहली बार लोकसभा चुनाव लड़े और संसत भी पहुंचे टिकट मुझको बीजेपी ने कोई वो नहीं मैं मांगने भी नहीं गया मैं अकेला बगती हूं मैं कह सकता हूं कि आज तक कभी भी मैंने टिकट नहीं मागा है कोई अपली के संथर चर्चा चुनावा था पहले तयारी करना सुरू करते पार्टी दे देती है तो मैंने कभी टिकट नहीं मांगा पार्टी ने टिकट दिया और क्योंकि वह आनन सिंग्ग उससे में बहुत परवाव स जीटे थी तो जब मैं पहला चुना इनके बारे लड़ने के लिए सोचा और चर्चा किया तो लोग कहते थे कि हम पागल हो गए और फिर हम लड़े और बहुत अच्छे वोट से जीते एक लाग तेरा हजार वोट से जीते तम इन लोगों के समझ में आया धीरे धीरे ब्रजबूशन शरण सिंग की छवी हिंदू वादी नेता के तोर पर उभरती रही ब्रजबूशन का नाम लाल कृष्ण आडवानी समेत उन 40 अभियुक्तों में शामल था जिनने उन 92 में आयोध्या में बाबरी मस्जद के धाचे को गिराने का जिम्मेदार माना गया था अलागी बाद में कोट ने उन सभी आरोपों से बरी कर दिया पहली बात तो यह बता दूं कि धांचा गिराने का कोई इरादा किसी का नहीं था कि और ना इसकी तैयारी थी हुआ यह कि अडवानी जी ने कहा था कि यह कारसेवा परतीकात्मक नहीं होगी और उस दिन की स्थिति यह थी कि सारे नेताओं के समझ में नहीं आ रहा था कि क्या होगा तो भारी भी नहीं थी तो जब कारसेवक आए तो उनको टालने के लिए कहा गया कि आप सर्जू जी आईए तो सर्जू जी गए तो जल ले आईए और कुछ लोग बालू ले आईए लोगों ने समझा कि चलो भाई धार्मिक अनुस्ठान है तो एक दो चक्कर गए लेकिन दो तीन किलोमेटर का चक्कर मारे है और जब दूसरी बार तीसरी बार भेजे तो गाली दे करके हमला कर दिये और जो हमला कर दिये तो सब के हाथ पएर फूल गए तो वहां गैती फरुआ जो था वो ब्रिजभूशन सिंग ने दिया था कोई संसाधन नहीं था किसी के पास उसको गिराया जाए और फिर हमी लोगों ने ये बताया हमी चिल्ला रहे थे कुछ लोग क्यों कि इतनी भीड़ थी कि हम वहां तक नहीं पहुंच सकते थी जो जह जाया नहीं है लेकिन पूरे गवाह हैं हम लोग दस बजे रात तक हम लोग थी आज जो बड़े-बड़े सूर्मा बने घुमते हैं ना भाग गए थे सब साल 99 और 2004 में भी ब्रज भूशन लगातार दो बार बीजेपी के सांसत चुने गए लेकिन फिर पार्टी से बनी नहीं और 2008 में समाजवादी पार्टी में शामिल हो गए साल 2009 में यूपी के कैसर गंज से सबाके सांसत भी बने नरेंद्र मोधी के प्रधान मंत्री बनने से पहले एक बार फिर बीजेपी में घर वापसी हुई साल 2014 और 2019 में कैसर गंज से ही बीजेपी के टिकेट पर सांसत चुने गए अब तक ब्रजभूशन छे बार लोग सभा सांसत चुने गए हैं पत्नी केतकी सिंग ने भी राजनीती में कदम रखा था ब्रजभूशन शरण के दो बेटे भी हैं प्रतीक भूशन गोंडा से बीजेपी के विधायक हैं अब बात ब्रजभूशन की पहलवानी की साल 2011 जब पहली बार ब्रजभूशन सिंग कुष्टी महासंग के अध्यक्ष चुने गए और तब से आज तक लगाता तीसरी बार कुष्टी महासंग के अध्यक्ष चुने जा चुके हैं ब्रज भूशन सिंग ने ही कुछती में कॉंट्राक्ट सिस्टम की शिर्वात की साल 2018 में शुरू हुई इस विवस्था में खिलाडियों को अलग-अलग चार ग्रेट्स में एक साल का कॉंट्राक्ट दिया जाता है ग्रेट A के खिलाडियों को हर साल 30 लाक रुपे मिलते हैं ग्रेट B के पहलवानों को 20 लाक रुपे दिये जाते हैं ग्रेट C के खिलाडियों को 10 लाक रुपे तो ग्रेट D के खिलाडियों को हर साल 5 लाक रुपे मिलते हैं ब्रज भूशन शरंड सिंग का नाम अक्सर विवादों में रहता है एक बार तो जहारखण में अंडर 90 नाशनल कुष्टी चाम्पियंशिप में ब्रज भूशन शरंड सिंग ने एक रेसलर को मंच पर ही थपड मार दिया था AIMIM अध्यक्ष अजदुद्दी नुवैसी के पूरवच को हिंदू बताना हो या राहुल गांधी और बिलावल भुटो को एक ही नसल का बताना हो ब्रज भूशन शरंड सिंग के विवादत बयानों के फहरिस्त काफी लंबी है सिर्फ विरोधी ही नहीं ब्रज भूशन की बेबाकी का शिकार खुद उनकी पार्टी बीजेपी भी हुई है पिछले साल यूपी में बाढ़ आई थी और राहत कारियों को देखकर योगी सरकार पर ही ब्रज भूशन भड़क गए थे कोई भी सरकार होती थी बाढ़ के पहले एक तयारी की बैठक होती थी हमको नहीं लगता कि कोई तयारी की बैठक होई है और भगवान के भरोसे लोग हैं लोग इंतजार कर रहे हैं कब पानी तूटेगा और कब हमारी तकलीफ कम होगी और मैंने अपने जीवन में कितना खराब इंतजाम नहीं देखा बाड़ के प्रत्त अपसोस यह है कि हम लोग रो भी नहीं सकते अपने भाव को ब्यक्त भी नहीं कर सकते बोलना बंध है सुनना ही है केवल बोलना बंध है जन प्रसंदियों की जबान बंध है बोलना बंध है बोलोगे बागी कहला होगे सुझाओ दोगे कोई मानेगा नहीं अब कुष्ती महासंग के खिलाफ पहलवान सडक पर उतराए है ब्रज भूशन शरण सिंग पर कई संगीन आरोप है लेकिन कई रेसलर उनके समर्थन में भी सामने आये हैं एशियन और कॉमन वेल्थ गेम्स में मेडल जीतने वाली और अरजन अवार्ड से सम्मानत दव्या काकरान ने सभी आरोपों को गलत बताया है आज तक दस साल से मैं कैम में हूँ आज तक ना तो मेरे साथ और जो मैं देखती आई हूँ ना है किसी लड़ीकी के साथ आज तक उन्होंने किसी को कुछ बोला है बलकि जो अनातर स्टेट से आते हैं हर्याना स्टेट के अलग होगे यूपी के अलग होगे हाला कि पूरे मामले में अब खेल मंत्राले ने भारते कुष्टी महासंग से सपश्टी करन मांगा है बहतर गंटों के भीतर कुष्टी महासंग को सफाई देनी है ब्रजभूशन शरण सिंग पर आपकी क्या राह है? आप हमसे साजा कर सकते हैं कॉमिन बॉक्स के जरिये ये जानकारी आप तक लेकर आये थे हमारे साथी भानू उच्छा मेरा नाम दव्यानशी सुम्राव है देखते रहिए दिललन टॉप शक्रिया